फाइंड माई एप्लीकेशन की मदद से आप जो है अपनी ट्रेन का पता कर सकते हो। अगर दोस्तों आप भी यहाँ पे ट्रेन के ऊपर आप जो यहाँ पे ट्रैवल करते हो या फिर आप सफ़र करते हो, ऐसे में फ्रेंड्स आपको जो यहाँ पे जानना चाहते हो कि आपकी ट्रेन कहाँ पे हो और किस यहाँ पे स्टेट पे है, किस ज़िले में है, आप ये पता लगा सकते हो बिल्कुल आसानी से, वो भी अपने मोबाइल से। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन ओपन करके फ्रेंड्स आप सभी को यहाँ पर जाना होगा एंड यहाँ पर आप सभी को सर्च करना है फाइंड my train. ठीक है, ये एप्लीकेशन सर्च करके सबसे पहले आपको इस एप्लीकेशन को जो है यहाँ पे इंस्टॉल करना होगा अपने प्ले स्टोर से। उसके बाद इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। आप ओपन करने के बाद इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा यहाँ पे इसका, देखो यहाँ पे इस तरीके से आएगा। तो सिंपल आपको क्या करना होगा यहाँ पे इस एप्लीकेशन में सबसे पहले ऊपर देखने को मिलेगा from station and to station. अब मैं आपको समझा देता हूँ ये एप्लीकेशन, आप इसमें से आप जो अपनी ट्रेन का पता कैसे कर सकते हो। उसके लिए जो फ्रॉम स्टेशन रहेगा, आपको जो यहाँ पे आपकी जो ट्रेन जो है किस स्टेशन से शुरू हो चुकी थी उसी स्टेशन को आपको यहाँ पे लिखना होगा। उसके बाद अभी यहाँ पे आप किस अभी यहाँ पे जो अभी जो आप नेक्स्ट स्टेशन में जो जहाँ जाना चाहते हो उसी आपका जो यहाँ पे ट्रैवल जो है एंड होता है, मतलब जो अभी यहाँ पे जो आप जिस करंट लोकेशन में आप जाना चाहते हो उसी लोकेशन को आपको यहाँ पे मतलब उसी स्टेशन का आपको नाम यहाँ पे लिख देना है। ठीक है, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ वही स्टेशन को, तो देख सकते हो यहाँ पे अभी आपको इस तरीके से लिखना होगा। तो ऊपर की तरफ जो आप यहाँ पे अभी जो स्टेशन से जो यहाँ पे बैठे हो तो वही ऊपर आपको देना होगा। एंड जो यहाँ पे नीचे की तरफ जो है आपको जहाँ आप जो है जाना चाहते हो, जहाँ आपका स्टेशन एंड होता है वहाँ का स्टेशन का आपको यहाँ पे इस तरीके से सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे देखो इस तरीके से सेलेक्ट करना है। अगर आपको स्टेशन का कुछ समझ नहीं आता है तो यहाँ पे आप ट्रेन नंबर भी यहाँ पे लिख सकते हो, ट्रेन नंबर से भी आप पता कर सकते हो। तो उसके बाद देखो यहाँ पे मैंने यहाँ पे लिख दिया है। उसके बाद यहाँ पे आपको फाइंड ट्रेन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे देखो फ्रेंड्स आपको यहाँ पे बहुत सारी टाइमिंग्स देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे देख सकते हो आपको इस तरीके से टाइमिंग्स देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे क्या होता है कि आपकी जो है ट्रेन जो है कहाँ पे आपको यहाँ पे जो है पता लग जाएगा कैसे। यहाँ पे देखो तो सबसे पहले आपको इस तरीके से यहाँ पे देखने को मिलेगा, बहुत सारी टाइमिंग्स देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे देखो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ अभी आपको यहाँ पे कैसे पता चल जाएगा। ये देखो जितने भी आपको इस तरीके से देखने को मिलते हैं ब्लू कलर में, मतलब ये अभी ट्रेन अवेलेबल है इसी टाइम पे। तो यहाँ पे आपको ये जो देखने को मिलता है फ्रेंड्स, ये आपका जो है डेट रहेगा, मतलब दिन रहेगा। इस दिन में आपको जो ब्लू कलर आपको देखने को मिलेगा, जैसे कि यहाँ पे यस पे ब्लू कलर है, टी पे ब्लू कलर है, मतलब ये दोस्तों Saturday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, इस तरीके से, ठीक है। Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, इस तरीके से ये जो है दिन है, ठीक है। जो डेज होता है ये दिन है। उसके बाद यहाँ पे देखो जो टाइमिंग रहेगी, मतलब इतने बजे आप यहाँ पे जो ट्रेन के ऊपर बैठ लोगे तो यहाँ पे आपका जर्नी यहाँ इतने टाइम तक एंड होगा। मतलब यहाँ पे आपको ये भी बताया था कि आप जो यहाँ पे अभी किस टाइम पे ट्रेन पे बैठोगे तो इस टाइम से लेकर इस टाइम तक जो है आपका ट्रेन जो है मतलब जिस लोकेशन में जाना है आपको जो यहाँ पे उसका भी टाइम बता देगा, आप कितने टाइम में पहुँच जाओगे, यहाँ पे ये टाइमिंग रहेगा। तो इस तरीके से आप पता लगा सकते हो। अभी देखो एग्जांपल के थ्रू आपको जो यहाँ पे आ, आपको जाना होगा, यहाँ पे देखो नवरात्रि एक्सप्रेस है ट्रेन, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने देख लिया है। उसके बाद आपको यहाँ पे इसको ओके करना है, अपना लोकेशन को ऑन करना है। देखो इससे आप ये पता लगा सकते हो कि आपकी ट्रेन कहाँ पर है। तो उसके लिए कैसे करना होगा, देखो आपको सबसे पहले आपका जो यहाँ पे स्टेशन आपको जो है सेलेक्ट करना है, जहाँ से आपको जाना होगा और जहाँ पे आप वो स्टेशन पे उसको सेलेक्ट करना है। उसके बाद नीचे आपको यहाँ पे इस तरीके से ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर क्लिक करना है। तो देखो आपका ट्रेन कहाँ पर है ये एग्जैक्टली बताएगा। और ये आपका जो अभी ट्रेन में बैठे हो तो उस ट्रेन अभी यहाँ पे जाने के लिए कितना किलोमीटर है सब कुछ बताएगा, और कितना टाइम है, कितना टाइम का डिस्टेंस है ये भी आपको यहाँ पे बताएगा। इस तरीके से आप जो है आप जो है अपने ट्रेन का जो है पता कर सकते हो, ट्रेन कब आएगी, कब जाएगी, कितने टाइम में जाएगी, सब कुछ आपको इस तरीके से देखने को मिलेगा। बिल्कुल आसान सा स्टेप था। वीडियो अगर समझ में आ गई तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में बता देना। मिलते हैं नई वीडियो के साथ।